Assam Veterinary Recruitment 2023। तो फ्रेंड्स आपका आसाम वेटरनरी में Veterinary Field Assistant का रिक्रूटमेंट आया है, जो आपका 367 नंबर ऑफ पोस्ट का रिक्रूटमेंट है। ये जो आपका डिपार्टमेंट है animal husbandry and veterinary department के अंडर में रिक्रूटमेंट है। तो फ्रेंड्स ये आपका वीडियो है आपका एडवर्टाइजमेंट रिलेटेड। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे आपका नेम ऑफ पोस्ट क्या है, नंबर ऑफ पोस्ट आपका कितना है, इसका जो नंबर ऑफ पोस्ट है आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट में रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट आपका कितना है, इसके बाद आपका scale of pay salary structure आपका कितना रहेगा, इसके बाद आपका एज लिमिट, एज लिमिट कितना है इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए, इसके बाद आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए तभी आप लोग ये पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपका how to apply, तो आप लोग कैसे अप्लाई करोगे उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और आपका last date of application submission, तो लास्ट डेट कब है आप लोग का एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए वो भी डिस्कस करेंगे। ये आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं, आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फिलअप करना पड़ेगा। तो जो ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है आप स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे फिलअप करना है उसके रिलेटेड जो वीडियो रहेगा आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, मैं अपडेट कर दूंगा आपको कैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, उसके साथ आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देना है, सारा चीज मैं उस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तो ये एडवर्टाइजमेंट रिलेटेड वीडियो तो आप लोग इस पर फोकस कीजिए कि आपका क्या क्या इंपॉर्टेंट एडवर्टाइजमेंट्स है, जो एडवर्टाइजमेंट आया है क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वो जानने से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने में हेल्पफुल होगा। तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देना है, उसके रिलेटेड भी वीडियो आ जाएगा आपके लिए। नेक्स्ट वीडियो जो अपलोड होगा उसके रिलेटेड ही रहेगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करके रखना, जब वीडियो अपलोड होगा तो आप लोग को मिल जाएगा। और, और इंस्टेंट अपडेट के लिए आप लोग WhatsApp Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। WhatsApp Channel का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डिस्क्रिप्शन का लिंक क्लिक करके आप लोग WhatsApp Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। और जो आपको एडवर्टाइजमेंट रिलेटेड वीडियो में जो फोकस करना है, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि आपका एडवर्टाइजमेंट में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। तो आपका जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आया है, ये आपका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है, यहाँ पे आपका सारा पॉइंट्स दिया गया है कि आपका क्या क्या है। तो आपका जो रिक्रूटमेंट आया तो नेम ऑफ पोस्ट आपका क्या है, तो आपका जो पोस्ट आया है Veterinary Field Assistant का रिक्रूटमेंट आया, टोटल नंबर पोस्ट आपका 367 है। तो उसमें रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट है, कौन से कास्ट के अगेंस्ट में कितना पोस्ट आपका असाइन किया गया है। तो यहाँ पे अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 14 रहेगा। इसके बाद जो ओबीसी कैंडिडेट है उनके लिए आपका 235 पोस्ट रिजर्वेशन है। इसके बाद एसटी प्लेन के लिए आपका 41 पोस्ट रिजर्वेशन है और एससी कैंडिडेट के लिए आपका 44 पोस्ट रिजर्वेशन है और एसटी हिल कैंडिडेट के लिए 33 नंबर ऑफ पोस्ट आपका रिजर्वेशन कैटेगरी रहेगा। ठीक है, तो आपका टोटल नंबर पोस्ट 367 रहेगा। इसका जो आपका स्केल ऑफ पे, आपका सैलरी स्ट्रक्चर कितना रहेगा, जो आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा तो सिलेक्शन होने से आपको सैलरी कितना मिलेगा, तो आपका पे बैंड 2 लेवल पे सैलरी रहेगा जो आपका है 14,000 टू अप टू 49,000। और जो आपका ग्रेड पे रहेगा, ग्रेड पे आपका 6,200 आपका रहेगा ग्रेड। इसका नेक्स्ट आपका एज लिमिट, तो आपका एज लिमिट कितना होना है, तो यहाँ पे आपका दिया गया है जो एडवर्टाइजमेंट है, candidate should not be less than 21 years and not more than 40 years. तो आपका एज लिमिट है 21 से 40 ईयर्स के बीच में। और जो आपका एज रिलैक्सेशन है एज पर the आपका गवर्नमेंट रूल्स के हिसाब से है, एस सी एस टी के लिए 5 ईयर्स है और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 ईयर्स ऑफ एज रिलैक्सेशन है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो आपको क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए जो आपका Veterinary Field Assistant का जो रिक्रूटमेंट आया है उसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका यहाँ पे दिया गया है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। For direct recruitment of the cadre of veterinary field assistant, तो आपका जो Veterinary Field Assistant है ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट मीन्स आपका मेरिट लिस्ट पब्लिश होगा, मेरिट लिस्ट पब्लिश होने के बाद आपको डायरेक्ट इंटरव्यू पे बुलाया जाएगा। इसके बाद जो क्वालिफिकेशन आपको चाहिए, a candidate shall have to pass the examination. तो आपको क्या एग्जामिनेशन पास करना है, in elementary knowledge of veterinary science one year training course. जो आपका वन ईयर ट्रेनिंग कोर्स होता है elementary knowledge of veterinary science का, उसको आप लोग को पास करना है। कहाँ से पास करना है, from the recognise school of veterinary science and animal husbandry. तो आपका जो रिकॉग्नाइज स्कूल है veterinary science and animal husbandry का, establish by the government of Assam at Ghungur. जो गवर्नमेंट ऑफ असम ने स्टेब्लिश किया है, कहाँ पे स्टेब्लिश किया है, घुंगूर सिलचर, ठीक है। यहाँ पे जो स्टेब्लिश किया है veterinary science and animal husbandry का जो रिकॉग्नाइज स्कूल है, यहाँ से आपको वन ईयर ट्रेनिंग कोर्स लेके आपको पास होना पड़ेगा, जो आपका elementary knowledge of veterinary science का कोर्स है। इसके बाद आपका है and having pass, and having pass. तो आपको क्या पास करना है, हाई सेकेंडरी पास करना है, सीनियर सेकेंडरी एग्जाम जो साइंस आपका स्ट्रीम होना चाहिए, examination with biology, with biology से आपको हाई सेकेंडरी पास करना पड़ा। ये आपका वन ईयर ट्रेनिंग कोर्स तो होना ही है। इसके बाद आपको हाई सेकेंडरी पास करना है साइंस स्ट्रीम से विद बायोलॉजी सब्जेक्ट, ठीक है, तभी आप लोग का ये बेसिक क्वालिफिकेशन होगा, तभी आप लोग ये पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। सिर्फ आपका वन ईयर ट्रेनिंग कोर्स रहने से आप लोग ये पोस्ट को अप्लाई नहीं कर सकते। वन ईयर ट्रेनिंग कोर्स के साथ जो आपका है एच एल सी पास होना है। वन ईयर ट्रेनिंग कोर्स जो आपका होगा elementary knowledge of veterinary science, और आपका ये स्कूल से पास करना पड़ेगा जो गवर्नमेंट ऑफ असम ने रिकॉग्नाइज किया है, घुंगूर सिलचर, इसी स्कूल से अगर आप लोग पास करते हो। इसके बाद हाई सेकेंडरी जो आपका है साइंस बैकग्राउंड से आप लोग को पास होना है विद बायोलॉजी सब्जेक्ट, तभी आप लोग ये पोस्ट को अप्लाई कर सकते हो। ये आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स हाउ टू अप्लाई। तो आप लोग कैसे अप्लाई करोगे, एप्लीकेशन अप्लाई करने का प्रोसीजर क्या है। तो ये आपका ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा। The intending candidate may apply standard form as per the part nine of Assam. तो आपका जो पार्ट नाइन का स्टैंडर्ड फॉर्म है उस एप्लीकेशन फॉर्म में आपको फिलअप करना पड़ेगा। वो एप्लीकेशन फॉर्म आपको कैसे फिलअप करना है उसके रिलेटेड भी वीडियो में बना दूंगा, आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है स्टेप बाय स्टेप। इसके बाद आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करना है उसके रिलेटेड भी वीडियो आपके लिए आ रहा है, तो आप लोग वीडियो के लिए बेल आइकन को प्रेस करके रखेगा, तभी आपको वीडियो मिल जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना तो आपको इंस्टेंट अपडेट मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे है आपको कहाँ पे सबमिट करना है, submitted physically in the drop box. आपका ड्रॉप बॉक्स जो है वहाँ पे फिजिकली सबमिट करना है। ड्यूरिंग द ऑफिस टाइम आपको सबमिट करना है, office hours on before twelve one two zero two four. तो आपको ट्वेल्व जनवरी के पहले सबमिट करना पड़ेगा जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो लास्ट डेट ऑफ अप्लाई है, तो आप लोग को पता चल गया लास्ट डेट ऑफ अप्लाई आपका ट्वेल्व जनवरी टू जीरो टू फोर है अप टू फाइव पी एम। तो आपको ट्वेल्व जनवरी के पहले एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है। अगर उसके पहले आप लोग सबमिट नहीं करते हो तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा आफ्टर फाइव पी एम ऑफ ट्वेल्व जनवरी। तो उसके पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म जाके जमा देना है। तो फ्रेंड्स यही था आपका जो रिक्रूटमेंट आया था animal husbandry and veterinary department का जो रिक्रूटमेंट था आपका Veterinary Field Assistant का रिक्रूटमेंट जो आपका three hundred sixty seven number of post का रिक्रूटमेंट था। तो एडवर्टाइजमेंट रिलेटेड वीडियो में मैंने सारा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस कर दिया, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। और अगर आपको कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो आप लोग comment कीजिएगा, मैं आपको हेल्प करूंगा आपका डाउट क्लियर करने में। और जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने का रिलेटेड तो वीडियो आ ही रहा है आपके लिए, और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देना है उसमें मैं आपको बता दूंगा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देना है, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिला या फिर हेल्पफुल लगा तो वीडियो अपने फ्रेंड और फैमिली सर्कल में शेयर कीजिएगा जिस, जिसको Veterinary Field Assistant पोस्ट के लिए अप्लाई करना हो तो उनको ये वीडियो देख के हेल्पफुल होगा, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है एडवर्टाइजमेंट में उनको भी पता चले। तो फ्रेंड्स फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।